दोस्तों अगर आपको गाड़ी चलानी नहीं आती तो मैंने एक वीडियो बनाई थी अभी कुछ दिन पहले, काफ़ी अच्छी वीडियो है, आप उसमें देखना। अगर आपको प्रॉब्लम है कि हम पहले गियर में गाड़ी को लेके कैसे चलें, मतलब गाड़ी पिकअप कैसे ले, कितना हमें क्लच दबाना है, कितना एक्सीलेटर दबाना है, वो वीडियो आपके बहुत काम आएगी। पहले मेरी वो वीडियो देख लेना, यहाँ आई बटन में उसका लिंक आ रहा होगा ऊपर, आप वो वीडियो देखना, उसके बाद ये वीडियो देखना, उसके बाद की बातें मैं इसमें शेयर करूंगा। सबसे पहली चीज़ जो उसमें छूट गई थी दोस्तों, आपको अपनी सीट बेल्ट लगा के रखनी है हमेशा। दूसरी चीज है, यहाँ पे अपने रेड कलर की टेप से एक एल का साइन लगवा लेना है, जिससे कि सबको पता चल जाए कि हाँ भाई कोई नया आदमी गाड़ी सीख रहा है, लर्नर है। तीसरा आपको करना है, एक अपना लर्निंग का ड्राइविंग लाइसेंस जरूर बनवा लेना है। दोस्तों मैं आपसे बता देता हूँ, बिना ड्राइविंग लाइसेंस के आप गाड़ी लेके सड़क पे मत उतरना कभी भी। अगर मान लो कोई दुर्घटना हो जाती है, कुछ भी हो जाती है, किसी भी चीज़ का आपको कोई बोनस या कुछ भी आपको कंपनसेशन नहीं मिलने वाला है दोस्तों। अगली जो चीज़ आती है, अपने साथ एक एक्सपीरियंस बंदा जरूर यहाँ ड्राइविंग सीट के बराबर में होना चाहिए, जो आप किसी हालत में आपकी गाड़ी को कंट्रोल कर सके। अब हम बताते हैं दोस्तों समस्या आती क्या क्या है। जो कई लोगों ने मेरे से बताया है कि हमें भैया ओवरटेकिंग में प्रॉब्लम होती है कि हम ओवरटेक कैसे करें, कितना आइडिया लें, कैसे हम गाड़ी को लेके चलें। तो दोस्तों डिजायर दिख रही है, इसके आप मान लीजिए पीछे हैं सड़क पे, तो पहले तो आपको मिरर में पीछे देखना है कि कोई आ तो नहीं रहा। जैसे बाइक वाला मेरे पीछे आ रहा है तो ये निकल गया। अब आपको इस गाड़ी से ज्यादा नहीं बचा के निकालनी है, थोड़ा सा इससे मतलब 1-1.5 फुट का ही गैप रख के आप ओवरटेक कीजिए तो ही आप सुरक्षित चलेंगे। ज्यादा बचा दोगे तो उधर से कोई आ रहा होगा या सामने से कोई आ रहा होगा, तो आपके लिए बहुत प्रॉब्लम हो सकती है उस सिचुएशन में। दोस्तों बात आती है अब रिवर्स करने की कि गाड़ी को रिवर्स कैसे करें। आप देखिए वहां पे आपको ये दो गाड़ियां दिख रही होंगी, फॉर्च्यूनर है और एक ये खड़ी है किसी की अर्टिगा, और हमें इसके बीच में गाड़ी बैक करके लगानी है। तो दोस्तों हमें सबसे पहले क्या करना है, मैंने तो अपने मिरर ये सेट किए हुए हैं, आपको करना क्या है, इस मिरर को सेट करके रखना है ऐसे कि आपका जो पीछे वाला बम्पर है, ये देखिए यहाँ पे दिख रहा है आपको, ये जो पीछे वाला बम्पर है ये कोना आपको इसमें दिखता रहे। और दोस्तों इस वाले मिरर में भी आपको पीछे वाला कोना ये जो है वो देखना है बस। अब दोस्तों हमें घुमानी है अपनी गाड़ी लेफ्ट साइड, उन गाड़ियों के बीच में लेनी है। तो गाड़ी के लगाइएगा बैक गियर। बैक गियर हल्का सा टाइट लगेगा, आपको भी पता चल जाएगा जब बैक गियर लगेगा। और छोड़ना तो क्लच उसी तरीके से जैसी मैंने वो वाली वीडियो बना रखी है, उसे फिर से मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ एक बार अच्छे से देख लें। दोस्तों हमें लेफ्ट साइड लेनी है तो हमें अपना स्टीयरिंग भी लेफ्ट साइड ही घुमाना पड़ेगा। ये देखिए मैं अपने लेफ्ट हैंड की तरफ गाड़ी मोड़ना चाहता हूँ तो स्टीयरिंग भी इधर ही घुमा रहा हूँ। अब धीरे धीरे ऐसे ही क्लच छोड़ते रहिए और उसमें अपना बम्पर का पीछे वाला बम्पर का कोना ध्यान रखना है आपको। बीच वाले मिरर में भी पीछे का देखना है, इसको एज ए विंडशील्ड मानना है आपको। जो पीछे का शीशा है आपको उल्टा मान के चलना है कि जैसे गाड़ी आगे ही चल रही, लेकिन ये पीछे वाले को मेन मान लेना है। उसमें भी अपना बम्पर देखते रहिए। उस फॉर्च्यूनर के साथ में लगाना है तो उसका कोना हमें दिखाई दे रहा है। अब हमें अपना कोना बचा के चलाना है ऐसे ही।
ये देखिए दोस्तों, अब यहाँ पे हमें लग रहा है जैसे गाड़ी उसको टच होने वाली है, तो गाड़ी का फॉरवर्ड गियर लगाइए फर्स्ट और थोड़ा राइट साइड स्टीयरिंग काट के थोड़ा कीजिए आगे और थोड़ा आगे ले लेते हैं। फिर बैक गियर लगाएंगे यहाँ से और फिर से हम अपना स्टीयरिंग वापस उसी साइड घुमा लेंगे और फिर धीरे धीरे बैक गियर में लेके चलेंगे। इधर हमें ये दिखाई दिया, लगता है अब ये काफ़ी जगह यहाँ पे बच गई है। ये देखिए दोस्तों, अब हमें इस मिरर में पूरा दिखाई दे रहा है कि हमारी गाड़ी उस फॉर्च्यूनर से बच चुकी है। अब हमें स्टीयरिंग सीधा कर देना है अपना। ये देखिए मैंने कर दिया अपना स्टीयरिंग सीधा। ये बैक करने का फंडा होता है दोस्तों आपको पूरा। दोस्तों अब एक और समस्या सबने जिक्र किया है जिस चीज़ का, वो आती है दोस्तों हमारी चढ़ाई पे। जब हम मान लो हिल्स पे गाड़ी चढ़ा रहे हैं तो हमारे साथ क्या होता है, अब मैं आपको दिखाता हूँ। मान लीजिए हम हिल्स पे, मैं आपको यहाँ पे थोड़ी चढ़ाई है यहाँ पे दिखाता हूँ। गाड़ी यहाँ चढ़ाई और हमारी गाड़ी यहाँ रोकनी पड़ गई हमें किसी वजह से, आगे ट्रैफिक है कुछ भी, हमने ब्रेक तो लगा लिया, गाड़ी रुक गई है, लेकिन पहले गियर में पड़ी हुई है और गाड़ी रुकी हुई है। अब हमें गाड़ी आगे लेके चलनी है, तो हमारे साथ असली समस्या यहाँ आती है, हम जैसे ही ब्रेक छोड़ के एक्सीलेटर देंगे तो ये देखिए क्या होता है, ये गाड़ी हमारी जाती है पीछे, ना तो हम एक्सीलेटर दे पाए ना कुछ कर पाए। अब हमें करना क्या है दोस्तों, वो मैं आपको दिखाता हूँ, ध्यान से समझना इस चीज को। मान लीजिए गाड़ी यहाँ पे रुकी हुई है, सबसे पहले आपको कर देना है हैंड ब्रेक। आप अपना हैंड ब्रेक मैंने लगा दिया है, गियर में से गाड़ी निकाल दीजिए, आराम से गाड़ी को छोड़ दीजिए। आपकी गाड़ी रुकी हुई है अच्छे से। अब क्लच दबाइए, पहले गियर में लगाइए और ब्रेक से पैर आपको हटा लेना है क्योंकि आपने हैंड ब्रेक खींचा हुआ है। उसके बाद हल्का हल्का एक्सीलेटर देना है, स्टीयरिंग स्टेडी पकड़ना है और धीरे धीरे हैंड ब्रेक डाउन कीजिए, एक्सीलेटर छोड़िए और क्लच को छोड़ते रहिए धीरे धीरे। ये देखिए मेरी गाड़ी धीरे धीरे आगे ही जाएगी, कभी भी पीछे नहीं आएगी इस तरीके से। ये देखिए कितना भी मैं इसे कितनी भी चढ़ाई पे चला लूँ तो ये आगे की तरफ ही चले। एक बार हमारा पहिया आगे घूमना स्टार्ट हो जाएगा तो गाड़ी आगे ही जाती है, कभी पीछे नहीं आती दोस्तों। ये देखिए दोबारा से मैं आपको दिखाता हूँ करना क्या है। यहाँ रुकी हुई है गाड़ी, गियर में डाली, हैंड ब्रेक लिए, ब्रेक छोड़ दिए हैं मैंने, अब मैं क्लच छोड़ूंगा और धीरे धीरे एक्सीलेटर दूंगा। ये देखिए पीछे नहीं गई ना दोस्तों। तो ये ही आपको करना है और इसकी प्रैक्टिस आपको करनी है प्लेन में कहीं पे जहां पे चढ़ाई ना हो, पहले अच्छे से नीचे प्रैक्टिस कर लीजिए। दोस्तों एक सवाल आप सबके मन में आता है कि क्लच दबा के ब्रेक का यूज करें या ब्रेक यूज करते टाइम क्लच नहीं दबाना चाहिए।
दोस्तों अगर आप बम्पर टू बम्पर ट्रैफिक में हैं तो फिर तो आपको ये देखिए नीचे दिख रहा होगा यहाँ पे करना क्या है, आपको पहले दबाना है क्लच, उसके बाद दबाना है brake. Bumper to bumper traffic में जहां आपको गाड़ी बिल्कुल रोक लेनी है, कहीं पे बिल्कुल ही स्टॉप करनी है, गाड़ी की मूवमेंट चाहिए ही नहीं। अगर आप हाईवे पे चल रहे हैं और आपको गाड़ी रोकने की जरूरत नहीं, बस छोटे ही गियर में आपको डालनी है, तो आप बिना क्लच दबाए ब्रेक्स का यूज कीजिए, उससे ब्रेक्स ज्यादा इफेक्टिवली काम करते हैं दोस्तों। तो ब्रेक्स वाली बात आपकी समझ आ गई होगी, हाईवे पे कैसे लगाने हैं और बम्पर टू बम्पर ट्रैफिक में कैसे लगाने हैं।
तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो भी पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और हाँ दोस्तों, कुछ 2-4 पॉइंट और रह गए हैं या आपको कोई सवाल है ड्राइविंग से बारे में, आपको कोई डाउट है अपने ऊपर, तो उसको मेरे से ज़रूर पूछ लेना कमेंट सेक्शन में जाके, मैं उसको अगली वीडियो में क्लियर करूंगा। एक वीडियो और बनाऊंगा, कुछ 2-4 छोटी छोटी चीज़ें रह गई हैं, मैं लंबी वीडियो नहीं बनाना चाहता था दोस्तों, छोटे छोटे स्टेप में आपको गाड़ी चलानी सिखाऊंगा। तो आप ये मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, अगली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल जाएंगे।